मैं बताता हूँ कैसे दोशी है और मैं अपिक्सा करता हूँ कि हेमन सोरेंज जी इसको सुने और ज़वाब भी दे बंगाल में गुषपैट नहीं रुकी है क्योंकि वहाँ स्थानिय प्रसासन गुषपैट को बदावा दे रहा है जारखन में गुसपेट नहीं रुकी है क्योंकि स्थानिय प्रसासन गुसपेट को बढ़ावा दे रहा है तीनो जगे भी ऐसेफ है आसाम में भी ऐसेफ है इतनी विशम बॉर्डर जो बांगलादेश और भारत की है जहां कई नदी नाले है कहीं पहाड है कहीं वन है हर जगे सुरक्सा संभव नहीं है मगर मैं हमंत बावो को पूछना चाहता हूँ एक गुसपेट या अगर जारखन में गुसता है आपका पटवारी क्या कर रहा है आपका कलेक्टर क्या कर रहा है क्यों पॉलिस में कंप्लेन नहीं कर रहा है क्यों भारत सरकार को कंप्लेन नहीं कर रहा है यहां भाजपा की सरकार बना दीजे हमारे पटवारी से लेकर मुख्यमंत्री सब इनको नाकेवल रोकेंगे इनको डिपोर्ट करने का भी काम करेंगे हमन बाबू जिम्मेदारी से आप भाग नहीं सकते हों क्या उल्जूल सवाल पूछते हों आपकी कोई जवाबदारी नहीं है ऐसा कोई मुख्यमंत्री होता है जो राज्य की सिमाओं से घुस्पेट हो और जिम्मेदारी केंदों पर ठोपे और आपका तो इरादा भी नहीं ह जब जारकन्द हाई कोट ने कहा इसको रोकने कहा आप प्रयास करेंगे आपने सपत पत्र पर आपकी सरकार ने ना बोला है कि हम नहीं रोकेंगे मगर अब आपका समय समापत हुआ है भारतिय जनता पार्टी की सरकार बन दे हैं हम इसको रोकेंगे भी चिन्हीद भी करेंगे और वापिस भी बेदने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार मैं बता देता हूँ उत्राखन में एक मोडल भारतिय जनता पार्टी सरकार ने देश के सामने रखा है उसमें हमने ट्राइबल्स को उनके रितिरिवाजों को इनके संसकारों को और उनके कानूनों को पून तया यूशी से बाहर रखा है भारतिय जनता पार्टी देश बर में जहां UCC लाएगी हम ट्राइबल को एक्स्क्लूर करकर UCC का implementation करेंगे इसमें कोई confusion नहीं अब वो तो मैं मानता हूँ कि चुनाव आचार सहीता लग चुकी है मगर moral ground पर हैमन बाबू ने रही इसका घोषणा करना चाहिए जनता को सची जन्मती थी बताने का दाई तो उनका खुद का है इसके लिए हमने हमारे गोषणा पत्र में आयोग बनाने का फैसला किया है और इस समस्या का सभी प्रकार के रास्तों का वो आयक संपूर विचार करकर एक नहीं निती बनाएगा पहले होकर देखो बई सब को मालूम पड़े जरा द्रश्टी आपका वक्रे थोड़ा